स्क्रीन पर दमदार रोल प्ले कर चुके और अच्छी एक्टिंग के लिए जाने जाने वाले एक्टर इस वक्त आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। इनकी हालत इतनी खराब है कि पिछले चार महीनों से घर का किराया नहीं दे पाए हैं। मकान मालिक ने बाहर निकालने का नोटिस दे दिया है और अब खाने पीने की भी दिक्कत हो गई है। तेनाली राम नाम के सीरियल में ये मणि का किरदार निभा चुके हैं। मैं बात कर रही हूँ एक्टर सोहित सोनी की। सोहित सोनी ने हाल ही में मीडिया में बात करके अपनी आर्थिक तंगी के बारे में बताया। वो कहते हैं कि उन्हें काम की तलाश है, एक दिन का भी काम होगा तो भी वो करने के लिए तैयार है, क्योंकि इस वक्त वो बहुत बुरी स्थिति से गुजर रहे हैं। तेनाली राम सीरियल में मणि का किरदार सोहित निभाते थे। सब कुछ ठीक चल रहा था, अचानक लॉकडाउन लग गया, तभी ये शो भी अचानक से बंद हो गया। इस शो के लिए सोहित ने अपना सिर मुंडवाया था और सिर मुंडवाने से लेकर जब तक बाल नहीं आए तब तक उन्होंने ऑडिशंस तो दिए, लेकिन हर बार गंजेपन की वजह से उनके हाथ से ये रोल्स चले गए। पूरा लॉकडाउन लग गया, इस दौरान काम नहीं कर पाए। ऐसे में जितनी भी सेविंग उन्होंने तेनाली राम सीरियल में काम करके इकट्ठी की थी वो सेविंग्स खत्म हो गई है। मीरा रोड में एक किराए के घर पर वो रहते हैं। इस घर का किराया वो पिछले चार सालों से नहीं भर पाए हैं और अब तो घर चलाना भी बहुत मुश्किल हो गया है। मकान मालिक ने नोटिस दे दिया है कि अब अगर किराया नहीं भरा तो शायद घर भी खाली करना पड़े, तो सिर से छत जाने की भी स्थिति आ चुकी है। ऐसे में सोहित ने मीडिया में इंटरव्यू देकर अपनी इस हालत को बयां किया है ताकि उन्हें काम मिल पाए। उन्होंने कहा कि एक दो दिन कुछ भी काम होगा मैं करने के लिए तैयार हूँ। इस वक्त मुझे पैसों की ज़रूरत है जिससे मैं अपना कर्जा चुका पाऊँ, जो मेरे ऊपर पैसा चढ़ गया है। थोड़ा बहुत भी पैसा आ जाएगा तो ज़िंदगी फिर से थोड़ी बहुत ट्रैक पे आ जाएगी। इसके अलावा उनका कहना है कि उनकी हेल्थ में भी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स चलते ही रहते हैं। पहले स्किन को लेकर इन्फेक्शन हो गया और अब डॉक्टर ने साइटिका बताया है। एक तरफ कमाई नहीं, घर चलाने के पैसे नहीं और बीमारी और, आखिर करे तो क्या करे। कुछ इस तरह की स्थिति सोहित ने बयां की है। सोहित की तरह ही इंडस्ट्री के कई लोग हैं जो सामने आए हैं जिनकी आर्थिक स्थिति टूट चुकी है। इस लॉकडाउन ने काफ़ी लोगों को तोड़ा है, लेकिन अब फिर से मुंबई फिल्म इंडस्ट्री ट्रैक पर आती नजर आ रही है। थिएटर खुलने की अनाउंसमेंट हो गई है, एक ही दिन में पंद्रह फिल्मों के रिलीज की घोषणा हुई है। तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्री को जो इंतज़ार था वो इंतज़ार अब खत्म हो गया है और चीज़ें फिर से शुरू हो रही है।